नमस्कार दोस्तों, एमसीक्यू चैनल में आप सभी का स्वागत है। हम इस वीडियो में करने जा रहे हैं साइंस के एमसीक्यू, ठीक है। साइंस के एमसीक्यू हम इस वीडियो में करेंगे। इससे पहले मैंने इसी चैनल पर हिस्ट्री और साइंस के और भी एमसीक्यू किए हैं, जिनको आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। हम अभी इसमें घटना चक्र के एमसीक्यू कर रहे हैं, मुख्यतः घटना चक्र के एमसीक्यू कर रहे हैं। फिजिक्स का ये लेक्चर है, साइंस में भी अगर स्पेसिफिक रूप से देखें तो फिजिक्स का एमसीक्यू है। बायोलॉजी के मैंने ऑलरेडी करवाए हैं, जिसको आप प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए। शुरू करते हैं आज का एमसीक्यू। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं इसमें, जो पढ़ के हमें जाने ही चाहिए किसी भी एग्जाम में, चाहे वो UPSC हो। जब हम साइंस के एमसीक्यू कर रहे थे तो कई सारे ऐसे क्वेश्चन भी आए जो UPSC हो, Bpsc का तो रिकॉर्ड ही है रिपीट करने में क्वेश्चन, UPSC भी रिपीट करती है, UPPCS भी रिपीट करती है, और Bpsc में जो सिक्सटी सेवेंथ आने वाली है या UKPSC जो है, इसमें साइंस का वेटेज काफ़ी बढ़ गया है दिनों दिन। अब Bpsc में करीब तीस के क्वेश्चन में साइंस के आते हैं, हिस्ट्री के भी तीस क्वेश्चन करीब में रहते थे। हिस्ट्री और साइंस का वेटेज लगभग लगभग में बराबर कर दिया है आयोग ने, और Bpsc के साइंस के क्वेश्चन अच्छे होते हैं, हालांकि वो होते हैं प्रीवियस ईयर के ही, तो इसलिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ज़रूर करके जाने चाहिए, एक बार, दो बार, तीन बार, ताकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में गलती ना हो। पच्चीस क्वेश्चन तक हमने कर लिए थे ऑलरेडी पिछले वीडियो में, अभी हम छब्बीस नंबर क्वेश्चन से करेंगे। आपको अगर इनको देखना हो तो आप जाके देख सकते हैं मेरे प्रीवियस वीडियो में। छब्बीस नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। छब्बीस नंबर था सबसे लास्ट में, पेज ऊपर नीचे हो गया थोड़ा। नाभिकीय रिएक्टर परमाणु बम में यह अंतर है कि क्या है अंतर नाभिकीय रिएक्टर और परमाणु बम में? नाभिकीय रिएक्टर में जो रिएक्शन होता है ना वो कंट्रोल्ड होता है, हम उसको बैठ के कंट्रोल कर रहे होते हैं। अगर नाभिकीय रिएक्टर अनकंट्रोल हो जाए ना तो ये भी परमाणु बम ही हो जाएगा, ठीक। इसका एग्जाम्पल क्या है? चेरनोबिल सीरीज भी आई थी, वेब सीरीज, चेरनोबिल में हुआ दुर्घटना और फुकुशिमा जापान में हुआ दुर्घटना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। अभिक्रिया नियंत्रित होती नाभिकीय रिएक्टर, परमाणु बम में क्या होती है? अभिक्रिया अनियंत्रित होती है। सत्ताईस नंबर है, आयुर्वेदिक विज्ञान में नाभिकीय औषधियाँ नैदानिक और उपचार के प्रभावी उपकरण के रूप में उभर रही हैं। और वास्तव में क्या है ये? ये क्या है? रेडियो आइसोटोप्स हैं, आइसोटोप्स हैं, रेडियो आइसोटोप्स हैं। पढ़ते हैं इसके बारे में। वर्तमान में विभिन्न तत्वों के रेडियोधर्मी समस्थानिक का उपयोग नाभिकीय औषधियों के रूप में नैदानिक और चिकित्सीय उपचार में किया जा रहा है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन कौन सा है? तो भारत में सबसे ज़्यादा प्रचुर मात्रा में थोरियम, थोरियम उपलब्ध है। और ये कहाँ है? थोरियम एक ऐसा महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन है जो भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है। थोरियम का मुख्य स्रोत मोनाजाइट है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट। थोरियम केरल, झारखंड, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, राजस्थान में पाया जाता है। भारत में थोरियम के अनुमानतः भंडार चार दशमलव पाँच लाख टन है। और जब हम इससे अच्छे से एनर्जी बनाना शुरू कर देंगे ना, तब हमारे पास एनर्जी संकट कम हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन, एक रेडियोधर्मी तत्व जिसके भारतवर्ष में बड़े भंडार पाए जाते हैं। रिपीटेड क्वेश्चन है फिर से, तो थोरियम हो जाएगा। थर्टी नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। कुछ लोगों का सोचना है कि तेज़ी से बढ़ रही ऊर्जा की ज़रूरत पूरी करने के लिए भारत को थोरियम को नाभिकीय ऊर्जा के भविष्य के ईंधन के रूप में विकसित करने के लिए शोध और विकास करना चाहिए। इस संदर्भ में थोरियम यूरेनियम की तुलना में कैसे अधिक लाभकारी है? तो ये यूपीएससी का ही ऐसा क्वेश्चन हो सकता है। तो प्रकृति में यूरेनियम की तुलना में थोरियम के कहीं अधिक भंडार हैं, तो सही है ये। यूरेनियम तो सब जगह नहीं मिलता, थोरियम आसानी से मिल सकता है, लेकिन सब जगह नहीं मिलता। दूसरा, उत्खनन प्राप्त खनिज से मिलने वाली प्रति इकाई द्रव्यमान ऊर्जा की तुलना की जाए तो थोरियम प्राकृतिक यूरेनियम की तुलना में कहीं अधिक ऊर्जा उत्पन्न करती है, तो ये भी सही है। तीसरा है, थोरियम यूरेनियम की तुलना में कम नुकसानदेह अपशिष्ट उत्पादित करता है, तो तीनों ही स्टेटमेंट इसके सही हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं और इसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। प्रति इकाई थोरियम यूरेनियम से 250 गुना 250, 250 गुना अधिक एनर्जी प्रोड्यूस कर सकती है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, थर्टी वन नंबर। भारत अंतर्राष्ट्रीय ताप नाभिकीय प्रायोगिक रिएक्टर का एक महत्वपूर्ण सदस्य है। यदि यह प्रयोग इंटरनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर, यदि यह प्रयोग सफल हो जाता है तो भारत का तात्कालिक लाभ क्या होगा? यह विद्युत उत्पादन के लिए संलयन फ्यूजन रिएक्टरों का निर्माण कर सकता है, इसका डी होगा। ये जो प्रोजेक्ट है international thermal thermonuclear experimental reactor, इसमें पता है क्या है? अभी हम जो एनर्जी बनाते हैं यूरेनियम से, यूरेनियम से अभी जो हम बिजली बनाते हैं उसमें हम नाभिकीय विखंडन का यूज करते हैं, नाभिकीय विखंडन, ठीक है। लेकिन जब ये प्रोजेक्ट पूरा हो जाएगा जिस पे भारत भी सहयोगी है, तो हम नाभिकीय संलयन का यूज़ करके बिजली बनाएंगे, ठीक है। नाभिकीय संलयन का यूज करके, संलयन का यूज करके। वो जो हम सुनते हैं कि आर्टिफिशियल सन बनाने की बात हो रही है, आर्टिफिशियल सन, वो एक्चुअली में यही है कि जिस दिन नाभिकीय संलयन से हमने बिजली बनाना शुरू कर दिया तो उस दिन हमारे पास बिजली का संकट ख़त्म हो जाएगा। तो थर्टी टू नंबर क्वेश्चन ऊपर से था, चलते हैं फिर वहाँ पर।
तो इसका डी हो जाएगा, ठीक। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन, भारत के संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी के अतिरिक्त नया चार एडिशनल प्रोटोकॉल का अनुसमर्थन करने का निहितार्थ क्या है? तो असैनिक परमाणु रिएक्टर आईएईए के रक्षोपाय के अधीन आ जाते हैं। देखो, असैनिक परमाणु रिएक्टर जो है ना, परमाणु रिएक्टर जो हमारे देश में चलते हैं जिनसे हम बिजली उत्पादन करते हैं, और ऐसे परमाणु रिएक्टर जिनमें यूज होने वाला यूरेनियम हमें बाहर से मंगाना पड़ता है, उसको हमें आईएईए इंटरनेशनल परमाणु ऊर्जा एजेंसी के लिए उसको खोलना पड़ता है, उसका बार-बार निरीक्षण किया जाता है इस एजेंसी के द्वारा साल में, ठीक। इसीलिए इसका आंसर ए हो जाएगा थर्टी टू का। थर्टी थ्री, भारत में क्यों कुछ परमाणु रिएक्टर आईएईए सुरक्षा उपायों के अधीन रखे जाते हैं जबकि अन्य इस सुरक्षा के अधीन नहीं रखे जाते हैं? तो कुछ आयातित यूरेनियम का उपयोग करते हैं, अन्य घरेलू आपूर्ति से हम करते हैं, इसीलिए, ठीक है। जो बाहर से हम यूरेनियम मंगा रहे हैं, कहीं हम यूरेनियम बना के उसको जमा करके बम तो नहीं बना रहे हैं, ये देखती है ये आईएईए। तो इसका आंसर हो जाएगा थर्टी थ्री का बी हो जाएगा। थर्टी फोर नंबर, निम्नलिखित में कौन सा तत्व परमाणु ईंधन की श्रेणी में नहीं आता है? तो कैडमियम नहीं आता है, प्लूटिनम, यूरेनियम, थोरियम ये सब आते हैं, कैडमियम नहीं आता है। यम लाम होने से थोड़ी ना हो जाएगा। अगला है कैडमियम नहीं आता। कैडमियम का मेनली यूज़ क्या होता है? ये मंदक का काम करता है। मंदक क्या होते हैं? वो जो अभी हमने पढ़ा कि नाभिकीय विखंडन प्रक्रिया जो होती है वो नियंत्रित होती है नाभिकीय भट्टी में, तो वो नियंत्रित किसके सहायता से होती है? मंदक की सहायता से। मंदक क्या करता है? उनके चेन रिएक्शन को लिमिट करके रखता है। अणुशक्ति से नहीं संबंधित खनिज को पहचानिए, तो क्रोमियम। ऐसे ही मिला जुला नाम देता है जिसमें अंत में यम लगा हो, कंफ्यूजन के लिए। छत्तीस नंबर है, निम्नलिखित में कौन ईंधन नहीं है? तो हीलियम, हीलियम ईंधन नहीं है। सभी रेडियोएक्टिव पदार्थों को परमाणु ईंधन के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। हीलियम एक अक्रिय गैस होता है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका नाभिकीय ईंधन के रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता? तो कैल्शियम, सी हो जाएगा calcium. Uranium, thorium, plutonium radioactive तत्व हैं जिनका नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने के लिए ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। कैल्शियम हड्डियों, अंडे के छिलकों, शंख, इन सब के अवयव मुख्य अवयव हैं। यह दूध में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं, किसका परमाणुवीय ईंधन के रूप में प्रयोग नहीं होता है? तो यूरेनियम का होता है, थोरियम का भी होता है, लेड का भी होता है, प्लूटोनियम का भी होता है। लेड का नहीं हो सकता, डी होगा, लेड का नहीं होता है। लेड सीसा का कैसे हो जाएगा, गलत है ये, तो डी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, न्यूक्लियर बम बनाने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? तो यूरेनियम का, ये तो सबको पता होगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन है फोर्टी नंबर, परमाणु बम का सिद्धांत किस पे आधारित है? नाभिकीय विखंडन पे, नाभिकीय विखंडन पे आधारित है परमाणु बम। सूर्य में क्या होता है? नाभिकीय संलयन। इकतालीस नंबर, रेडियो रेडियो धर्मिता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? रेडियो धर्मिता एक नाभिकीय गुण है। नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर हाइड्रोजन बम बनाया जाता है। दो स्टेटमेंट दे दिया तो केवल वन सही होगा। रेडियोधर्मिता एक नाभिकीय गुण है। हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर काम करता है। ठीक, क्वेश्चन क्या पूछा था? कौन से सही है? इसका आंसर दोनों होना चाहिए ना, दोनों ही सही होंगे इसके। एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। रेडियोधर्मिता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? रेडियोधर्मिता एक नाभिकीय गुण है, सही है ये। नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर हाइड्रोजन बम, नाभिकीय विखंडन नहीं, sorry nuclear fusion, my mistake, मैंने देखा नहीं, नाभिकीय संलयन पर बनता है, संलयन पर, तो इसलिए इसका आंसर केवल वन सही हो जाएगा। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है कि परमाणु बम का कार्यकारी सिद्धांत यूरेनियम का नाभिकीय विखंडन और हाइड्रोजन बम का कार्यकारी सिद्धांत है ड्यूटेरियम का नाभिकीय संलयन। हाइड्रोजन बम का कार्यकारी सिद्धांत क्या है? ड्यूटेरियम का नाभिकीय संलयन, डी टू ओ, ड्यूटेरियम। परमाणु बम का कार्यकारी सिद्धांत यूरेनियम का है। अगला है क्वेश्चन, इसका एक्सप्लेनेशन भी पढ़ते हैं। हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया पर आधारित है। इसमें ड्यूटेरियम तथा टाइटेनियम के संलयन से अपार ऊर्जा मुक्त होती है। मतलब हाइड्रोजन बम परमाणु बम से सौ गुना से भी ज़्यादा ताकतवर होता है, कम मात्रा में भी। हाइड्रोजन बम निम्न से किस सिद्धांत पर आधारित है? अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया। हाइड्रोजन बम हो चाहे एटम बम हो, दोनों ही अनियंत्रित संलयन प्रक्रिया पर ही, एक नाभिकीय विखंडन पर आधारित है, एक संलयन पर। अगला है, हाइड्रोजन बम विकसित किया गया था किसके द्वारा? एडवर्ड टेलर के द्वारा हाइड्रोजन बम विकसित किया गया था। बहुत अच्छी चीज़ बनाई इन्होंने। वर्ष उन्नीस सौ आठ में हंगरी में जन्मे अमेरिकी वैज्ञानिक एडवर्ड टेलर को हाइड्रोजन बम के जनक यानी father of the hydrogen bomb कहा जाता है। नवंबर उन्नीस सौ बावन में संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा प्रथम हाइड्रोजन बम का परीक्षण प्रशांत महासागर स्थित मार्शल द्वीप में किया गया था। कोई अच्छी चीज़ तो बनाई नहीं इन्होंने। 45 नंबर, समृद्ध यूरेनियम होता है। ए विशेष खोल में रखी यूरेनियम की छड़ें, प्राकृतिक यूरेनियम जिसमें रेडियोधर्मी यूरेनियम 235 आइसोटोप का घटक कृत्रिम रूप से बढ़ता जाता है, सी ऑप्शन है इसका प्राकृतिक यूरेनियम और थोरियम का मिश्रण, डी है क्रोमियम की कोटिंग की हुई यूरेनियम की छड़ें। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, प्राकृतिक यूरेनियम जिसमें रेडियोधर्मी यू दो सौ पैंतीस आइसोटोप का घटक कृत्रिम रूप से बढ़ता जाता है, बढ़ाया जाता है, जिसको हम कृत्रिम रूप से बढ़ाते हैं, यूरेनियम संवर्धन उसी को कहते हैं। अगला है फोर्टी सिक्स नंबर, यूरेनियम के रेडियोधर्मी विघटन का अंतिम उत्पाद क्या होता है? इसका सीसा होता है अंतिम उत्पाद रेडियोधर्मी विघटन का। फोर्टी सेवन नंबर है, एक रेडियो एक्टिव पदार्थ के अर्ध आयु चार महीने हैं, इस पदार्थ की तीन चौथाई का क्षय होने में समय क्या लगेगा? ये I S दो हज़ार एक का क्वेश्चन है। तो T one by two four महीने हैं, शेष one minus one three by four, तो वन बाई फोर कर दिया है। अब सूत्र है इनका, उससे निकाला है तो इसका आ गया है आठ महीने, ऑप्शन सी। इस तरह के क्वेश्चन अब नहीं पूछे जाते हैं, ये दो हज़ार एक के क्वेश्चन है, बीस साल पहले के। किसी विघटन, विघटन नाभिक तत्व के अर्ध आयु पाँच वर्ष की होती है, बीस वर्ष पश्चात विघटन नाभिक पदार्थ का जो अंश बच जाता है वह क्या होगा? तो वह हो जाएगा एक बट्टा सोलह, एक बट्टा सोलह, आंसर डी हो जाएगा। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, एक रेडियोधर्मी पदार्थ की अर्ध आयु दस दिन है, इसका अभिप्राय यह है कि पदार्थ का पूर्ण विघटन बीस दिनों में हो जाएगा। नहीं, अर्ध आयु दस दिन है। पढ़ते हैं क्या है, पदार्थ के तीन बटा चार भाग का विघटन बीस दिन में हो जाएगा। जब अर्ध आयु किसी चीज़ का लिखा है नाभिकीय रेडियोधर्मी पदार्थ का, तो उसका तीन बटा चार का विघटन बीस दिन में हो जाएगा। दस दिन में पदार्थ अपनी मूल मात्रा का आधा हो जाएगा, शेष आधा भाग विघटित होकर दस दिन में चौथाई बचेगा, अतः पदार्थ के तीन बटा चार भाग का विघटन बीस दिन में हो जाएगा। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रेडियो एक्टिव नहीं है? तो जर्केनियम, जर्केनियम जो एलिमेंट है वो रेडियो एक्टिव नहीं है। जर्केनियम जिनका परमाणु क्रमांक चालीस है, एक रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है। प्रायः ऐसे तत्व जिनका परमाणु क्रमांक अस्सी से अधिक होता है, प्रायः लिखा हुआ है यहाँ पर, यानी कि कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जिनका ना हो, जिनका परमाणु क्रमांक अस्सी से अधिक होता है, रेडियो एक्टिवता प्रदर्शित करते हैं। प्रश्नगत विकल्पों में एंस्टाइन परमाणु क्रमांक पचासी एवं फ्रांसियम सत्तासी रेडियो एक्टिव तत्व हैं, जबकि ट्रिटियम या हाइड्रोजन का रेडियो एक्टिव समस्थानिक है। तो डी हो जाएगा जर्केजियम। इक्यावन नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा यूरेनियम समस्थानिक परमाणु ऊर्जा संयंत्र में बिजली उत्पादन में इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका सी यूरेनियम दो सौ पैंतीस। तो परमाणु ऊर्जा मतलब बिजली संस्थान में यूरेनियम दो सौ पैंतीस यूज किया जाता है।
52 नंबर क्वेश्चन है, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? तो यूरेनियम का। अभी पढ़ा हमने ये तो यूरे, यूरेनियम 235, अभी यूरेनियम परिष्कृत 235 और 238 का उपयोग होता है। और भारत में थोरियम भी उपयोग का प्रयास चल रहा है। जिस दिन हमने उपयोग करना शुरू कर दिया उस दिन एनर्जी में काफ़ी कुछ हम इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करता है, अल्फा बीटा गामा तीनों करने, तीनों किरणें करती हैं, तभी तो रेडियोधर्मी है। 54 नंबर है, अगर चालू नाभिकीय रिएक्टर में कंट्रोल छड़ों का उपयोग नहीं किया जाए तो क्या होगा? चेन प्रक्रिया सीमा से बाहर चली जाएगी और रिएक्टर जो है वो बम बन जाएगा, जिससे बिजली मिल रही है वही उड़ा देगा हमारे घर को। 55 नंबर, भारत का परमाणु, प्रथम परमाणु संयंत्र निम्न से कौन सा है? तो तारापुर। तारापुर कहाँ है ये? महाराष्ट्र। तारापुर मुंबई में स्थापित किया गया था 1969 में। इसकी मूल क्षमता इतना है, रटना है तो रट लो। 56 नंबर, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ है? तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र, महाराष्ट्र। रिपीटेड, बार्क के वर्तमान निदेशक कौन है? ये उस समय क्वेश्चन रहा होगा, नहीं पढ़ना, इरिलेवेंट। 58 नंबर, ध्रुव पूर्णिमा तथा साइरस में क्या संबंध है? ये तीनों क्या हैं? ये भारतीय शोध रिएक्टरों के नाम हैं। रिएक्टर जिसमें हम बिजली बनाते हैं यूरेनियम डाल के, उसी रिएक्टर के नाम थे। क्या क्या नाम है? ध्रुव, पूर्णिमा, साइरस और भी नए बन गए हैं अब। ध्रुव रिएक्टर की डिजाइन स्वदेशी तकनीक से तैयार की गई है। इस संयंत्र को औद्योगिक परमाणु संयंत्र भी कहा जाता है क्योंकि इसमें कोबाल्ट 60, क्रोमियम 51, आयोडीन 131 आदि समस्थानिक का उत्पादन किया जाता है। इस संयंत्र का प्रतिरक्षा के क्षेत्र में महत्व है। साइरस भी इसी तरीके का है, पूर्णिमा भी इसी तरह के। पूर्णिमा 3 का विकास किया गया है। ये तीनों ही रिएक्टर क्रमशः 73, 86 और 91 में सेवा मुक्त भी हो गए हैं। पूर्णिमा सेवा मुक्त हो गए। भारत के न्यूक्लियर रिएक्टर में कौन सा ईंधन प्रयुक्त होता है? तो यूरेनियम 238, यूरेनियम 238, 235 और 238 हम यूज करते हैं, तो भारत अभी 238 कर रहा है। 2010 का क्वेश्चन है ये। प्राकृतिक रूप से प्राप्त यूरेनियम में यूरेनियम 235 की मात्रा केवल 0.711% होती है, शेष 99% यूरेनियम 238 होता है। कुछ रिएक्टरों में साधारण यूरेनियम ईंधन के रूप में प्रयोग में लाया जाता है, परंतु अनेक रिएक्टरों में समृद्ध यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है। कलपक्कम प्रसिद्ध है, क्यों? कलपक्कम में क्या है? परमाणु शक्ति संयंत्र के कारण। कलपक्कम में क्या है? कलपक्कम परमाणु शक्ति संयंत्र 1971 में चेन्नई के निकट इसको स्थापित किया गया था।
इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ इकहत्तर में चेन्नई के निकट। 61 नंबर, इंदिरा गांधी आणविक अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। ऊपर का कोई रिपीटेड क्वेश्चन है ये। 62 नंबर, निम्नलिखित कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? Indira Gandhi centre for atomic research Kalpakkam अभी पढ़ा, सही है। Atomic minerals directorate for exploration and research Hyderabad, ये भी सही है। हरिश्चंद्र रिसर्च इंस्टीट्यूट चेन्नई, ये गलत दिया है, पढ़ लेंगे कहाँ है। Saha institute of nuclear physics Kolkata, ये सही है। हरिश्चंद्र रिसर्च इंस्टीट्यूट उत्तर प्रदेश के प्रयागराज इलाहाबाद में स्थित है ये। 63 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित संगठनों पर विचार कीजिए। परमाणु खनिज अनुसंधान एवं अन्वेषण निदेशालय, गुरुजल बोर्ड, भारतीय रेयर अर्थ लिमिटेड, यूरे, भारतीय यूरेनियम कॉरपोरेशन। कौन सा परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत आता है? तो सारे ही आते हैं, एक दो तीन चार। यूपीएससी पहले इस तरह के क्वेश्चन खूब पूछता है, अब UPPCS और BPSC ने अपना लिया है। भारत में भारी जल बनाया जाता है। भारी जल क्या होता है? हाइड्रोजन के ही दो जो समस्थानिक डी टू ओ बनाया जाता है, उसी को बोलते हैं भारी जल। इसका काम क्या होता है? रिएक्टर में मंदक के रूप में उपयोग किया जाता है। ट्राम्बे में, ट्राम्बे, ट्राम्बे कहाँ है? महाराष्ट्र, वहीं पर बनाया जाता है, मुंबई के ट्राम्बे में भारी जल। अगला 65 नंबर है, सूची वन को सूची टू से मिलाना है। कलपक्कम में अभी हमने पढ़ा, कलपक्कम कहाँ था? तमिलनाडु में। नरोरा कहाँ है? तो नरोरा हो जाएगा तुम्हारा उत्तर प्रदेश में। ट्राम्बे कहाँ है? महाराष्ट्र में। काकरापारा कहाँ हो जाएगा? गुजरात में। इस तरह के क्वेश्चन स्टेट खूब पूछता है। निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? राजस्थान परमाणु ऊर्जा संयंत्र उदयपुर, नरोरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र उत्तर प्रदेश, मद्रास परमाणु ऊर्जा संयंत्र कलपक्कम, कैगा परमाणु ऊर्जा संयंत्र कर्नाटक। इसका आंसर हो जाएगा राजस्थान परमाणु ऊर्जा संयंत्र उदयपुर में नहीं है, पढ़ते कहाँ है? कोटा में स्थित है, रावत भाटा कोटा में स्थित है नाभिकीय परमाणु संयंत्र। नीचे दिए गए कूटों में से सही उत्तर चुनिए। परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थित है नरोरा में, बिल्कुल है, कलपक्कम में भी है, तो इसका एक और तीन हो जाएगा आंसर, अभी पढ़ा हमने। भारत का निम्नलिखित कौन सा परमाणु संयंत्र चार भूकंपीय पेटी में अवस्थित है? मतलब भूकंप खतरनाक तरीके का आते हैं वहाँ पर, ये पूछा है इसने, तो इसका आंसर हो जाएगा नरोरा, यूपी में जो है वो भूकंप के चार श्रेणी में है। वह परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो हाल ही में सक्रिय और स्थापित हुआ है, डी क्या ये उस समय हुआ होगा। तमिलनाडु के कुडनकुलम में रूस परमाणु भट्टियों की कितनी इकाइयाँ लगाने हेतु राजी हुआ था? कुडनकुलम के लिए बात हो रही है, ये उस समय का करंट अफेयर रहा होगा। डी है इसका आंसर छः। खैर कुडनकुलम अभी भी था चर्चा में, तो इसका छः हो जाएगा। सेवेंटी वन का कलपक्कम के फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर में प्रयुक्त ईंधन कौन सा होता है? प्लूटोनियम। कलपक्कम में प्लूटोनियम का यूज किया जाता है।
सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, कल्पक्कम फास्ट ब्रीडर रिएक्टर के विषय में क्या सत्य है? इसमें केवल प्राकृतिक यूरेनियम ईंधन के रूप में प्रायोगिक होता है, तो ये गलत है, अभी हमने पढ़ा ऊपर। इसमें प्लूटनियम कार्बाइड एवं प्राकृतिक यूरेनियम कार्बाइड का मिश्रण ईंधन के रूप में प्रयोगिक होता है, तो सही है। कल्पक्कम में प्लूटनियम कार्बाइड का यूज़ किया जाता है। इसमें 200 मेगावाट से अधिक परमाणु ऊर्जा उत्पन्न की जाएगी, तो दो और तीन दोनों ही सही हैं। सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि कल्पक्कम के फास्ट ब्रीडर रिएक्टर निम्नलिखित में से कौन सा शीतलक प्रयोग में लाया जाता है? सेवेंटी थ्री का हो जाएगा डी, द्रवित सोडियम सेवन वहाँ पर यूज किया जाता है कल्पक्कम में, लिक्विड सोडियम, ठीक है, liquid sodium. Seventy four number question है कि नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का, का क्या काम होता है? कितनी बार पूछा है। न्यूट्रॉन की गति को कम करना, स्पेसिफिक रूप से थोड़ा सा पूछा है, तो न्यूट्रॉन की गति को कम करना, ए अच्छा क्वेश्चन है ये। सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टर निम्नलिखित में से किसे मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो थोरियम को भी और सॉरी थोरियम नहीं, ग्रेफाइट को भी और साधारण जल दोनों को यूज किया जाता है, इसका दोनों ही हो जाएगा आंसर। पढ़ लेते हैं, भारी जल ऊपर वाले के पहले पढ़ते हैं। भारी जल हाइड्रोजन के समस्थानिक ड्यूटेरियम का ऑक्साइड परंपरागत नाभिकीय रिएक्टर जिनमें यूरेनियम दो सौ अड़तीस और दो सौ उनचालीस ईंधन के रूप में प्रयोग होते हैं में भारी जल के रूप में प्रयोग होता है। इसका कार्य न्यूट्रॉन की गति को कम करना होता है ताकि श्रृंखला नियंत्रित रहे, ठीक है। अब नीचे वाले का पढ़ते हैं, ग्रेफाइट के छड़ का भी होता है। परंपरागत नाभिकीय रिएक्टरों में मंदक के रूप में ग्रेफाइट, भारी जल एवं साधारण जल का प्रयोग किया जाता है। ग्रेफाइट अधिक औद्योगिक स्तर पर निर्मित होने वाले शुद्धतम पदार्थों में से एक है तथा अत्यधिक तापमान पर भी अपनी गुण बनाए रखता है, इसीलिए इसका यूज किया जाता है। तापमान अधिक पर भी वैसा का वैसा ही रहेगा। तो पचहत्तर के करीब में क्वेश्चन इसमें हमारे इस चैप्टर में हो गए। अभी भी हमने पचास के करीब में क्वेश्चन किए, पच्चीस से पचहत्तर तक हम आ गए। आगे क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में आएंगे, तो नेक्स्ट वीडियो को तभी मिलेगा जब आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। थैंक यू, धन्यवाद, सो मच, बाय।